हेलो ट्रेडर्स, बहुत सारे लोगों को Deposit एंड Withdrawal पे बहुत सारे क्वेश्चंस थे, तो ये वीडियो आपके लिए एक सिंपल सॉल्यूशन है सारे क्वेरीज का। तो मैं आपको यहाँ पे जो टैक्स वाला भी इशू आपको आ रहा है, क्या इससे अकाउंट फ्रीज होगा, कैसे विड्रॉल लो, क्या Deposit, कैसे Deposit करो, काफ़ी सारे जो क्वेरीज है आपके मैंने इस वीडियोस में सॉल्व किए। तो आपको मैं अलग-अलग इजी मेथड्स बताने वाला हूँ, तो मेक श्योर करो आप ये वीडियो एंड तक देखना। एंड चलो स्क्रीन पे बढ़ते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको तीन मेथड्स बना बताने वाला हूँ, आपको जो कन्वीनियंट लगे आप वो यूज़ कर सकते हो। सबसे पहला मेथड है Whatsapp का Deposit एंड Withdrawal सर्विस। तो ये देखो, ये इन हाउस हमारी सर्विस है। अब ये इसका बेस्ट पार्ट क्या है, आपको हम फाइव मिनट्स में Deposit एंड Withdrawal गारंटीड दे रहे हैं। कितना भी बड़ा अमाउंट हो आपको ये आराम से Deposit और विड्रॉ कर सकते हो। आपको बैंक अकाउंट में ही ये पेमेंट आएगा। अगर आप Deposit कर रहे हो तो आप बैंक अकाउंट से ही Deposit करोगे, विड्रॉ ले रहे हो तो आपके बैंक अकाउंट में ही ये विड्रॉल आएगा। हंड्रेड परसेंट सेफ है, ये बैंक्स के साथ पार्टनर्ड है तो अकाउंट फ्रीज का कोई भी इशू नहीं है। बट इसका एक ही क्राइटेरिया है कि जो मिनिमम फंड्स है वो दो सौ डॉलर चाहिए। तो अगर आपके पास दो सौ डॉलर के ऊपर है तो ईजिली ये सर्विस आप यूज़ कर सकते हो। आपको कुछ नहीं करना, इस नंबर पे जाके हाई डालना है। जैसे आप हाई डालोगे आगे से एक Tutorial Video आपको आएगा, उस Tutorial Video में सारे स्टेप्स एक्सप्लेन किए गए, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं, सिंपल है। आप उनको पेमेंट करोगे, वो आपके Exness अकाउंट में पैसे भेजेंगे और जब भी आपको विड्रॉ करना है आप उस Exness अकाउंट के पैसे उनको वापस भेज दो और वो आपको बैंक अकाउंट में पैसे वापस देंगे। सो बेसिकली अगर आप दस हज़ार, दस हज़ार डॉलर अगर आप अपने उनको पे करते हो और बोलते हो कि मुझे इतना अमाउंट Exness में चाहिए, आप उनको गूगल पे या बैंक ट्रांसफ़र करते हो, वो अपने Exness अकाउंट में दस हज़ार डॉलर डाल देंगे। अगर आप दस हज़ार का बीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार डॉलर बना लेते हो, उनको बोलो सेम अकाउंट से मुझे विड्रॉल चाहिए और पचास हज़ार का विड्रॉल चाहिए, वो आपके बैंक अकाउंट में पचास हज़ार का विड्रॉल दे देंगे। तो बहुत ईजी है, बस इधर मैसेज करना है। बस ओनली क्राइटेरिया is आपका जो अकाउंट है मेरे Exness के अंडर लिंक होना चाहिए, तो ही हम ये आपको सर्विस दे पाएंगे, तो ही हमको ट्रांसफ़र का ऑप्शन आएगा। एंड दूसरा, जो फंड्स है Minimum 200 डॉलर रखने चाहिए। 200 डॉलर इसलिए क्योंकि बहुत सारा स्पैम ना हो एंड जो लिमिटेड ऑडियंस है या जो you know filter हो जाए, क्योंकि ये जो यूपी, यूपीआई होता है उसके काफ़ी लिमिटेशंस होते हैं, दिन के ट्रांजैक्शंस के लिमिट और बहुत सारी लिमिट होते हैं। तो जो सीरियस ट्रेडर है जिसको प्रॉपर बड़े फंड्स में ट्रेड करना है, उसको Deposit Withdrawal चाहिए, उसको ये सर्विस मिले। ये सर्विस हम क्यों दे रहे हैं या ये सर्विस फास्ट है क्यों आप, आपको मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। अगर आप Exness में भी ये सिमिलर सर्विस आती है Deposit में जाओगे तो आप देखो यूपीआई सिमिलर Deposit होता है, बट यहाँ पे थोड़ा टाइम कभी-कभी एक घंटा लग जाता है, आधा घंटा लग जाता है। और क्योंकि Exness पे इतने सारे यूज़र्स हो चुके हैं तो क्या होता है कभी कभी पेमेंट प्रोवाइडर से डिले आ जाता है, कभी दो घंटे का, तीन घंटे का, कभी कभी इंस्टेंट भी हो जाता है, लेकिन कभी कभी डिले आता है। बट विद दिस आपको फॉर श्योर पाँच से दस मिनट के अंदर आपका पूरा जो आप जो Deposit या विड्रॉल है ये पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। सो ये तो हो गया सिर्फ मेरे यूज़र्स के लिए। अब आप समझो आप मेरे यूज़र नहीं हो और आपको मेरा यूज़र बनना है, तो आप आपको मैं एक नंबर दूंगा, यहाँ पे आप बस मैसेज करो मुझे कि मुझे अपना पार्टनर चेंज करना है और मेरा पार्टनर बनना है। हम आपको एक फॉर्मेट दे देंगे, उसके थ्रू आप मेरे पार्टनर बन जाओगे एंड then आप ये WhatsApp deposit withdrawal service use करोगे। सिंपली इस नंबर पे आपको Whatsapp करना है पार्टनर चेंज, ठीक है। ये तो हो गया। अब सेकेंड मेथड की बात करता हूँ, दैट इज बाइनेंस का पे। बाइनेंस पे कैसे काम करता है? बाइनेंस पे पे मैंने ऑलरेडी पहले वीडियो बना दिया है, but Binance Pay is the fastest method to transfer your amount. अब अगर आपके बाइनेंस अकाउंट खोलोगे तो बाइनेंस अकाउंट में एक बाइनेंस पे का ऑप्शन होता है। तो अगर आपके पास क्रिप्टो है, बाइनेंस पे के अंदर आपके पास क्रिप्टो है, आपको सिंपली यहाँ पे बाइनेंस पे सिलेक्ट करना है Deposit के लिए, आपको अमाउंट डालना है जो भी अमाउंट है, उसके बाद कंटिन्यू दबाना है, उसके बाद कंफर्म दबाना है। आपके फ़ोन में अगर बाइनेंस लॉग्ड इन है, यहाँ पे स्कैन करोगे तो ये आपका बाइनेंस अकाउंट यहाँ खुलेगा, जस्ट आपको कंफर्म दबाना है, दैट्स इट, इंस्टेंट आपको 500 डॉलर मिल जाएंगे। सो ये सेकंड ईजीएस्ट मेथड है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम सबको ये आती है कि भाई मेरे पास क्रिप्टो ही नहीं है, क्रिप्टो ही नहीं है, मैं क्रिप्टो कहाँ से खरीदूँ। अब देखो क्रिप्टो आप खरीदने के लिए बहुत सारे इंडियन एक्सचेंजेस है, वहाँ से आप डायरेक्टली खरीद सकते हो, पी टू पी कर सकते हो, लेकिन ये जो क्रिप्टो मेथड है सबसे फास्टेस्ट, सबसे ईजी और विदाउट हेडेक होता है। बट बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कि क्रिप्टो कहाँ से खरीदे। अगर आप वो सोल्यूशन फाइंड कर दो किसी एक्सचेंज से, किसी जगह से आप फाइंड खरीदना शुरू कर दो, तो आप बाइनेंस पे से इंस्टेंट Deposit withdrawal ले सकते हो, काफ़ी फास्ट है। अब देखो मैं आपको समझाने वाला हूँ इसको कैसे यूज़ करा जाता है। देखो मैं आपको बोलूँगा टीआरसी चूज़ करो। ये टीआरसी क्या है, ईआरसी क्या है, वो एक्सप्लेन करता हूँ। ये बेसिकली अगर आप एक नेटवर्क है, सो अगर मैं यहाँ पे बिट बायबिट खोलता हूँ, बायबिट अब आप यूज़ कर सकते हो। अब बायबिट पे यहाँ पर अगर मैं यूएसडीटी देखोगे तो आप Deposit एंड विड्रॉ दोनों ऑप्शन आएगा। आपको क्या करना है, आपका बायबिट में फंड्स है, आपको इसको यहाँ से निकालना है, विड्रॉ पे क्लिक करोगे, राइट, और आपको कहाँ Deposit करना है, Exness में Deposit करना है, तो आप Exness में क्लिक करो। अब यहाँ पर ये मेरा एम टी फाइव का अकाउंट है, मुझे यहाँ पे फंड्स अपने ऐड करने, कंटिन्यू दबाओ। अब आपको क्या बोलेगा, ये जो एड्रेस है इस एड्रेस को आप पेस्ट करो, टू Deposit फंड्स आपको ये एड्रेस को पेस्ट करना है। सो क्या करना पड़ेगा, जैसे ही आप ये चीज़ करोगे आपको कॉपी एड्रेस दबाना पड़ेगा। आपका एड्रेस यहाँ पे कॉपी हो गया बायबिट में, या आपके पास जो भी क्रिप्टो प्लेटफॉर्म है, बाइनेंस या जो भी है। अब आपने यहाँ पे एड्रेस पेस्ट कर दिया। सो, अब ये चेन होगा। चेन मतलब क्या, जैसे हमने बात किया यहाँ पे क्या था, E R C, E R C, T R C, तो ये बेसिकली नेटवर्क होता है, अलग अलग नेटवर्क होता है। तो कितने टाइप के नेटवर्क होते हैं? बहुत सारे टाइप के नेटवर्क होते हैं। बट अगर आप देखोगे ना, यहाँ पे फीस होता है, फीस देखो डॉलर ई आर सी का महंगा होता है, आठ डॉलर की फीस है। बट अगर आप टी आर सी देखोगे, सबसे सस्ता टी आर सी होता है, वन पॉइंट थ्री डॉलर और काफ़ी फास्ट होता है। सो, हम यहाँ पे टी आर सी सेलेक्ट करते हैं। तो हमने क्या किया, सो बेसिकली हमने क्या किया, हमने टी आर सी पे क्लिक किया, U S D T T R C twenty, continue दबाया, एड्रेस कॉपी किया। उसके बाद हमारे पास जहाँ पे भी क्रिप्टो फंड है उधर जाके विड्रॉल दबाया, वॉलेट एड्रेस पेस्ट किया, टी आर सी ट्वेंटी डाला। अब यहाँ पे मेरे पास पंद्रह हज़ार डॉलर है तो मैं अमाउंट डालूंगा पाँच हज़ार, पाँच हज़ार डॉलर। अब जैसे ही मैं यहाँ पे कंफर्म दबाऊंगा, पाँच से दस मिनट के अंदर मेरे फंड्स मेरे अकाउंट में आ जाएंगे। तो सिंपल मेथड है, बस यहाँ का एड्रेस मुझे कॉपी करना है और वहाँ पे बायबिट या किसी भी एक्सचेंज में जाके यूएसडीटी जाके विड्रॉ दबाना है, वो एड्रेस को वहाँ पेस्ट करना है। उसके बाद मुझे T R C twenty select करना है क्योंकि यहाँ पे मैंने T R C twenty select किया है, एंड बस अमाउंट डाल के उस फंड्स को विड्रॉ करना है, पाँच मिनट में आ जाएंगे। सो ये तीन मेथड आपको मैंने बताया। आपको सबसे ईजीएस्ट फॉर श्योर Whatsapp वाला लगा, जो क्रिप्टो से फेमिलियर है उनको ये वाला मेथड सबसे ईजी लगेगा। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे आज के टाइम लगी कि लोगों के पास क्रिप्टो है ही नहीं, तो ले कहाँ से। तो सिंपल है, Whatsapp से आप ले सकते हो, but only if you are a user under my link. Link आपको कहाँ मिलेगी? डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब, अब बहुत सारे लोगों को टैक्स का इश्यू आता है कि भाई टैक्स का क्या सीन है, टैक्स का सिनेरियो समझाओ। देखो, जो भी आप यहाँ पे प्रॉफिट करते हो, जो भी आप यहाँ पे प्रॉफिट करते हो, आप क्या कर रहे हो, इस प्रॉफिट को अपने बैंक अकाउंट में ले रहे हो through third party payment providers, right? Third party payment providers. So basically आपके बैंक अकाउंट में इंडियन बैंक से <clears throat> प्रॉफिट आ रहा है, इंडियन बैंक से अमाउंट क्रेडिट हो रहा है। भले ही अगर आप क्रिप्टो में प्रॉफिट कर दो, क्रिप्टो का अगर आप विड्रॉल ले लो, फिर भी आप पी टू पी से ही विड्रॉल ले रहे हो, राइट? तो आपके क्रिप्टो का जो भी विड्रॉल आ रहा है वो किस में आएगा? अगेन किसी थर्ड पार्टी से ही आएगा, किसी पर्सन से ही आएगा। तो उस केस में आपको अपने सीए से कंसल्ट करना है कि इसको आप अदर सर्विस या नॉर्मल trading या जो भी आपका नॉर्मल इनकम स्लैब है उसके अंदर ये फिट हो जाएगा। एंड आपको अगर आप एक जो भी ईयरली आप टैक्स पेइंग एलिजिबल सिटीजन हो तो उस हिसाब से आप जितना भी इनकम कमाते हो उस हिसाब से आपके इनकम स्लैब में वो फिट होगा एंड उतना ही टैक्स देना पड़ेगा। इसको कोई अलग से आ, कोई डिफरेंट रूल नहीं है, कोई डिफरेंट चीज़ नहीं है। बेसिक जो भी आपका इनकम स्लैब है उतना टैक्स देना है। एंड इसको आप अदर सर्विसेज में भी आ, डाल सकते हो या फिर आपका सीए को कंसल्ट करो। अगर आप टैक्स पेइंग सिटीजन हो तो आपका सीए होगा, सीए को आप ये सिचुएशन एक्सप्लेन कर दो and he will give a proper way to this. But please make sure if you are making money out of this और via crypto, please withdraw it in your bank and pay tax. और अगर आप टैक्स पेइंग एलिजिबल सिटीजन हो और अपने सीए से कंसल्ट करो। That's it. I think मुझे लगता है मैंने सब कुछ एक्सप्लेन किया and thank you so much.